नमस्कार दोस्तो बेंकर्स फंड आउस अभीगा स्वागत है आज हम लोग इस वीडियो के अंदर आईवीपी असाराइबी कलर के अंदर जो प्री एक्जाम के अंदर रोंग वन आउट वाल नंबर स्रीज आ रही है इसके बारे में बात करेंगे पूरी बुरी में बहुत सर आउट वाली नंबर स्रीज आप लोगों को एप्रोच करना है पांच मार्स की आ रही है वहां पर ठीक है तो आगे वाले सिप्ट में भी रोंग वन आउट आ सकता है तो इसलिए यहां पर मैं कुछ प्रैक्टिस कर रहा हूं तो इसका आपको एक्जाम के अंदर हेल्प हो तो यहां पर चार-पांच टाइप की रोंग वन आउट वाली नंबर स्रीज पूछ रहा है तो मैं हर टाइप आपको यहां पर कराने कोशिस करूँगा जिसके अंदर स्कॉयर वाला क्यूब का कुछ कॉंसेप्ट होता है 0.15 से multiply, 0.25 से multiply, इस तरीके से 0.2 से multiply होता है उसका का concept, इसके अलावा difference का concept, multiply का concept, सारी चीज़ें यहां पर इसी वीडियो के अंदर discuss करने वाले हैं तो ध्यान से देखेगा सबसे पहले तो मैं देखो, question नहीं ले रहा हूँ, एक यह basic example ले रहा हूँ ताकि आपको wrong one out नंबर सीरीज होती है वो यहाँ पर समझ में आई है, कोई question नहीं एक exam गई, मैंने एक simple सा ऐसे example create किया है ताकि आप लोगों को एक idea देशकों कि कैसे आपको wrong one out वाला जो number होता है, वो पकड़ना कैसे है तो यहाँ पर मैं एक series दो से चालू होते हुए, यहाँ पर 14 तक पहुँच रही है इसका मतलब यह किस की series है, difference की series है, सबसे पहले तो difference और multiply की series कैसे होते हो, मैं बता दूँगा, questions के अंदर ठीक है, यह पता चलना चाहिए, तो यहाँ पर मुझे पता चल रहा है कि एक पर किसी difference की series Ici difference मैंने निकाला, यहाँ पे लिफ दो का diff, यहां पे लिफृर्ट , यहाँ पर देखना यहाँ दो का diff का है、 यहाँ पर सभी है यहाँ पर तो यहाँ पर दो गलत आते है, यह वाला डि siis का झालत है तो इसके बीच का number होगा वह आहां होगा यहाँ आपका ध्यान में रखना य strips होगा तो इं दोनों डिपरेंस जो बीीच का नमबर ये गलत होगा जैसे की माननो ये वाला नमबर गलत था ठीक है यहार पर मैं बानती हो 2 का byन में तो 12 हो जाएगा यहां पire 2 का byन में 14 क्या हब बासंके हो जाएगा वह रोंग वन आउट वाली, वह multiply किया है, पलस किया, देखो multiply के अंदर तो number एकदम से बढ़ जाता है, ठीक है, किसी से multiply कर तो number एकदम से बढ़ जाएगा, बहुत बढ़ा number हो जाएगा, ठीक है, increase बहुत जादा हो जाएगा उसके अंदर, लेकिन अगर difference के series होगी तो number से निकालते हुए चलो, यह हो गया difference 3 का, यह हो गया 7 का, ठीक है इस तरीके से निकालते हुए चलो, यह हो गया 11 का, यह यहाँ पर 14 का और यह यहाँ पर 20 का, अब यहाँ पर मुझे पता करना है, difference है, मैं difference मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है तो difference का फिर से difference निकालो, यहा यहां तक difference सही था तो यह 11 वाला नंबर यहां तक सही था और यह वाले नंबर यहां तक सही थे मतलब यह जो difference का difference आ रहा है 3, 7, 11 तक ठीक था यह 14 और 20 में गड़बड़े तो इसके बीच वाला नंबर ही रोंग वन आउट होगा ठीक है तो इसको answer लगा क्या दाना है आपको सही होई करके देखने की जरूरत यहां पर नहीं है अब अगर मालो अगरपन सही करके देखते हैं तो यहां पर 4 आएगा ठीक है तो यह वाला difference क्या हो जाएगा 15 हो जाएगा 38 में 15 जोड़ोगे कितना आजाएगा 53 आजाएगा 53 में देखो फिर से 15 के अंदर यह वाला difference हो जाएगा 19 हो जाएगा 53 में 90 इन जोड़ोगे तो आपका क्या आजाएगा 72 आजाएगा तो इस तरीके से आपको find out करना है कि कौन सा नंबर यहां पर गलत दिया वाए एक्स्ट कुशिन देखें देखो 11 से 18 आ रहा है 18 से 19 आ रहे तो multiply की series तो हो इनी सकती इसका मतलब difference की series है तो difference निकालो ठीक है difference यहां पर देखो 7 आ गया यहां पर 11 आ गया यहां पर 13 आ गया यहां पर 17 आ गया और यहां पर 21 आ फिर से 21 आ गया तो मुझे एक बात तो समझ में आगे कि difference दो दो difference तो same तो हो नहीं सकते तो देखो दूबारा से difference का डिफिरेंस निकालो यह 4 है यह 2 है यह फिर से देखो 4 है यह फिर से यहां पर देखो फिर 4 आ गया एक और यह यह यहां पर 0 आ गये difference इसका मतलब देखो 4 2 4 यह repeat हो रहा है 4 2 फिर 4 तो यहां पर क्या आनाची हוצ第二個 आन चीँए, तो इसका मतलब ज 17 तक difference सही था, क्योंकि 4 जोड़गी समें जाएगा, यह वाला difference 21 गलत है, यह वाला 21 गलत है, इसका यह वाला number गलत है, simple सी बात है, यहाँ से पता चल जाएगा, ठीक है, अगर direct वे से नहीं पता करना चाहिए, अगर इसको correct करके देखना चाहते हो, तो यहाँ पर 4 का difference है, तो यहाँ पर कितने का difference आएगा, 2 का difference आएगा, तो 21 चेंज होके क्या हो जाएगा, 19 हो जाएगा, तो 59 में जब आप लोग 19 जोड़ोगे, तो आपका क्या आजाएगा, 78 आजाएगा यहाँ पर, तो यह 80 नहीं होगे, 17, अब आगे इसको check करना चाहते हो, तो यहाँ दो का difference, तो यहाँ फिर से क्या आएगा, 4 का difference आजाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएग 20 हो जाएगा, 78 में 23 जोड़ोगे, तो क्या जाएगा, 10 बना जाएगा, तो आपका wrong one कौन सा हो गया, 80 हो गया, इसको एक logic और भी मिल सकता है, आपको कई जगा पर, ठीक है, वह और बता जिता हूँ मैं, एक logic यह मिल सकता है, तो यहाँ पर difference था, 21 का, और यहाँ पर 21 का, अ जाएगा, इस तरीके से भी इसको logic लगा सकते हो, ठीक है, तो इस तरीके से आपको एक approach अच्छे से लेके चलनी है, और question में करा देता हूँ, यहाँ पर आप लोगों को, ठीक है, तो लेकिन approach आपको पता हो निची, अब दोस्तों यह next 2 question और देखें, थोड़ा सा लकौन स जाएगा, तो जहाँ में multiply की series दिखें, तो आपको लास्ट के दो वाले नंबर हमें सा पकड़, डुकिये चलो, गलत होगा, उनमें से भी कोई तो अपन लोग बाद में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले लास्ट वाले दो नंबर देखते चलो, तो यह लगबग 500 की बराब जूड जाएगा, तो यहाँ पर आपको पता चल रहा है कि exact 3 से multiply करने पर 1458 तो पीछे भी देखो कहीं ऐसा हो रहाएगा, इसको देखो 3 से multiply करके देखो, ठीक है, तो 6, 18 और 4, 406 से आगे, यह भी 3 से multiply हो के आगया, इधर इसको देखो के 3 से multiply करके यह तो यह भी 162 आ रहा इसका मतलब दस क्या है, यहाँ पर गलत है, ठीक है, तो पीछे से देखो, इसको सही करके देख लो, 2 को 3 से multiply करके देखो च्छे हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, और 6 को 3 से multiply करों गया जाएगा, एटीन आ जाएगा, तो इस 10 के जगा क्या ना चीए था, 6 तो सारी चीजे 3-3-3 से multiply हो रही है लेकिन लास्ट के दो पकड़ों के पता चल जाएगा अगर इन में गलती होती तो फिर पहले बाले में पता चल जाता ठीक है लेकिन सारे चेक करने हैं जूरत नहीं अब फिर यह से multiply करके देखने हैं विजूत नहीं लिख किया आप लोगो 16, 9 पलस 16, 25, 25 पलस 16, 41, 41 पलस 25 यहाँ पर यह आजाएगा 66 तो यह वाला नमबर क्या हो गया है यहाँ पर गलत हो गया अब आगे चेक करना जाते हो तो चेक कर लो 41 पलस 66, 107 आजाएगा 66 पलस 107 करोगे तो 113 आजाएगा तो यहाँ पर आपका 68 गलत है तो कई बारे सा जाता है कि दोनों नमबर को जोड़के आगे वाला नमबर बनाता है दोनों नमबर को जोड़के तो इस तरीका के कुछ आजाए तो ध्यान रखना थोड़ा सा देख इसको ठीक है तो इसलिए मैंने यह करा दिया है कि ऐसा कुछ आजाए तो आप लोगों को दिक्क दना हो देखो दोस्तों अब कुछ पॉइंटों के अंदर कुछ नमबर दे देता है तो वहाँ पर किस तरीके से क्विशन को टेकल करना है वो मैं आप लोगो को बता देता देखो 4, 2, 3.5, 7.5, 26.25, 118.125 यह आपने जो ने जब नमबर देखा तो आपको पता चल गए कुछ 0.5 या पलस माइनस या कुछ पॉइंटों के अंदर कुछ ओपरेशन हो रहा है mathematical यहाँ तो यहाँ पे 26.25 से 118 देखा तो सीधा-सीधा पता चल रहेगी यहाँ पे कुछ इस भी नमबर हो सकता है 2.346 तो कहां ढूंडोगे आप उस नमबर को नहीं मिल पाएगा ठीक है तो इसलिए आप लोग उसको एक बार स्किप करना है वही में आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पे अच्छे से 4 से 2 लाया तो 0.5 से multiply होगा ठीक है 2 से 3.5 आ रहा है तो यहा आ जाएगा 3.5 आ जाएगा अब जब 3.5 से 7.5 से जाता हूं तो मैं सोचता हूं कि एक से multiply होगा 3.5 यहां पर फिर डेड़ से multiply गरूँगा तो भी कुछ ज़्यादा चला जाएगा ठीक है तो 7.5 तो कुछ simple सा logic नहीं बेठ रहा जो बेठना चीए ठीक है तो एक बार इसको छोड़ दो यहां पर फिर आगे जाके देख लो कि आगे क्या हो रहा है जहां पर कुछ multiply नहीं समझ में आ रहा है क्या हो रहा है वहां पर छोड़ दो एक बार के लिए आगे जाके देखा 7.5 से 2675 में जा रहा है तो देखता हूं मैं इसको नजदिक ले जाने कुछ इस करत 3.75 आ जाएगा ठीक है 3.75 जब इन दोनों पर यहां पर चोड़ा जाएगा तो 26.25 इसका मतलब यह किस से multiply हो रहा है साढ़े 3 से multiply हो रहा है इसके आगे देखो 0.5 से multiply यहां साढ़े 3 से multiply इसको देखो 26.25 को 118.12 यह दो को नंबर मैंने आ बड़े ले लिए इतने बड़े करनी आएंगे एक्जाम के अंदर ठीक है यहां मैंने बस ऐसे बताने के लिए यहां पर नंबरों को पड़ा लिया है यहां पर 26.25 को लगबग अगर अपने 118 के पास मिले जाना है तो लगबग 4 से multiply तो करना है करना पड़ेगा तो 26.25 को 4 से multiply करो क्या आ जाएगा 26.25 होता तो 0.5 26.25 का आधा क्या होगा 13.125 ठीक है 13.125 इसका आधा होगा टोटल जोड़ोगे तो 118.25 आपका 125 आ जाएगा तो यहां पर आपको पता चल रहा है कि यह 4.5 से multiply हो रहा है इसका मतले को 4.5 तो 2.3.5 तो यहां पर कहीं 2.5 से multiply हुआ होगा और यहां पर कहीं पर 1.5 से multiply कौन कौन से multiply गलत है यह वाला multiply गलत था यह वाला गलत था यानिकि इसके बीच वाला number यह गलत है ठीक है अब इसको correct करके देख लेते हैं क्या जाएगा 2 को 1.5 से multiply करेंगे क्या जाएगा 3 को 2.5 से multiply करेंगे सिंपल क्या जाएगा 7.5 आ जाएगा तो यहां पर आपका 3.5 क सारी चीजे इस तरीके से पता चल रही है, तो यहाँ पे भी सिंबल सी बात है, 16 से 4 जा रहा है, 2 जा रहा है, फिर गढ़ती जा रही है चीजे, इसका मतलब कुछ और कुछ multiply हो रहा होगा, ठीक है, 16 से 4 लाने के लिए मैं 4 का भाग देना पड़ूँगा, 4 का भाग देना पड़ेगा, इसमें 4 के भाग का मतलब किस से multiply हो रहा होगा, एक तरीके से 0.25 से multiply हो रहा होगा, यहाँ पे 4 से 2 लाना है, तो यह 0.5 से multiply हो रहा होगा, इसी तरीके से अगर मैं बात कूरूँग, 0.25, 0.5, तो यहाँ पे किस से multiply हो रहा होगा, 0.75 से multiply हो रहा होगा तो सही है 0.75 से 2 को multiply गर 1.5 यहां तक सारे number सही है इन दौनों में से कुछ और कुछ गलत है तो देख लेते हैं देखो क्या गलत हैगा 0.75 हो गया तो यहां पर 1 से multiply होगा कुछ ठीक है एक से multiply होगा तो यहां पर 1.5 यह आना चीए था ठीक है लेकिन 1.5 नहीं आगी यहां पर क्या आ रहा है ठीक है 1.5 से 1.5 आ रहा है तो यह गलत हो जाएगा आगे अगर आप लोग चेक करना चाहो तो कर सकते हो वरना कोई यहां पर जरूर नहीं हो क्योंकि पीछे से पूरी एक्जेक्टली शिरीज बनते ही वारी है देखो 0.25, 0.5, 0.75, 1 तो यह कितने से मल्टिप्ला होगा 1.25 से मल्टिप्ला होगा अब आप मल्टिप्ला करके देखो 15, 0.75 ठीक है 15, 2, 30, 37, 3 तीन आगया 15, 12 और 1, 18, 3, 18 तो यह 1.875 आ जाएगा ठीक है तो आगे चेक करना चाहो तो कर सकते हो वागी यह क्विष्टिन का अंसर आप लोग लगा के आ सकते हो ठीक है दोस्तों यह आपका पॉइंट वाला था और इसके बाद में हम लोग कुछ और देख लेते हैं होगी एक तरीके से तो यहाँ पर difference की में difference निकालो 3 यहाँ पर 2 आ गया यहाँ पर 9 आ गया यहाँ पर 16 आ गया और यह कितना जाएगा यह 25 आ जाएगा और यह आपका 36 आ ठीक है इस तरीके से यह difference आ गया अब difference को थोड़ा सा अब्जरू मैंने किया तो शुरू के 2 में तो आज का square छे का square इसका मतलब यह सारे difference तो यहाँ पर क्या है करेक्ट है यहाँ पर कौन कों से difference गलत हो रहे है एक तो यह वाला difference गलत हो रहा है और एक ही यह वाला difference गलत हो रहा है ठीक है तो इन दोनों के difference यहाँ पर क्या हो रहे है गलत हो रहे है तो यहाँ पर इसको सही कर इसके बीच का नमबर गलत होता है अब आप इसको सही करके देखो या नहीं देखो वो आपकी मर्जी है ठीक है तो यह देखो यहाँ पर 2 हो गया तो यहाँ पर 2 का स्क्वार होना चीए था और यहाँ पर क्या होना चीए था 1 का स्क्वार होना चीए था तो देखो यहां पे 1 का square क्या हो जाएगा जूड़ेगा इसमें 16 के अंदर तो यह क्या जाएगा 19 की जिगह 16 में 1 का square जूड़ेगा तो यहां पे 17 हो जाएगा 17 में जब 4 जूड़ेगा तो यहां पे क्या हो जाएगा फिर से 21 हो जाएगा तो यह difference क्या हो जाएगा 4 हो जाए कभी बढ़ रहा है कभी घटर रहा है ठीक है लेकिन multiply की स्रीज नहीं हो सकते है डिफरेंस की स्रीज हो सकती है तो यहाँ पर देखो सुलूशे में देखना की स्टार्ट करता हूँ यहाँ पर देखो कितना बढ़ गया है तो यहाँ पर प्लस से 27 हो गया है इसके बाद में 601 से 537 की यहाँ पर मैं बात करता हूँ देखो कितना बढ़ गया है यहाँ पर देखो कितना हो गया है तो यहाँ पर पलस से 27 हो रहा है नेक्स्ट का डिफरेंस देखो यहाँ इसमें पलस करके देखो देखो इसमें आठ जोड़ेंगी तो आठ सो चोन हो जागा फिर एठारा यानि कि 464 करने के लिए इसको ठारा हो जाएगा तो 264 में 264 में 264 हो जाएगा तो इसको में डिफरेंस किता है 218 है से डाइरेक्ट माइंड में कुछ करके आप लोग निकाल सकते हो ठीक है अब मैंने यहाँ से देखो सुरू से लेके लाज तक कुछ अबजर्वेशन करूँगा यहाँ पर यह क्या हुआ है माइनस हुआ है य अगर हम लोग चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं चेक करने में कोई बुरा ही नहीं है यहाँ पर ठीक है यहाँ पर किसका क्यूब होता पांच का क्यूब होता यहाँ पर 6 का क्यूब होता पांच का क्यूब कितना होना चाहिए 125 का क्यूब कितना होता है 216 ठीक है तो यहा तक मेरे इसाब से सारी सीज़ आप लोगों को किलिर हो गई होगी दोस्तों होफ़ली यह वाल लेक्चर आप लोगों को पसंद आये होगा जो आपकी आरार्वी की पिरी का एक्जाम आ रहा है इसके अंदर आपको हैल्फुल रहेगा ठीक है अगर आपको यह लेशन हैल्फु